नमस्कूर आप देख रहे हैं उत्राखंड स्पेशल और मैं हूँ आपके साथ लता चले शुरू करते हैं उत्राखंड की एमखबरों का सलसला खटिमा में इंडो नेपाल सीमा पर 57 वी वहनी कमालेट की निर्दैश पर तसकरी के खिलाफ अभियान चलाया गया है इसके तहट खटिमा इंडो नेपाल सीमा पर SSB की टीम को एक बार फिर से खाट तसकरी के खिलाफ बड़ी सफलता हाथ लगी है SSB की टीम ने मुखबीर के सोचना पर भारत से सरकारी खाट को नेपाल तसकरी के लिए ले जाते तीम नेपाली तसकर को गिरफतार किया वहीं अन्य तसकर अन्धिने का फायदा उठा कर भागने में सफल रहे सक्ड़े गए तसकरों से 381 कटे खाट बरामत किये गए है जिसकी कीमत लाखों में आखी गई है वहीं बताते चलें कि एक खाट की सिमावर्ती लाखों तसकरी हेटू डंप की गई थी वहीं एसेसबी अधिकारी आन्न सिंग भंदारी नेवताया कि पकड़े गए तसकरी के समान को कस्टम को सुपुर्द किया गया है और आगे भी नेपाल किमा पर एसेसबी की टीम तसकर लगाम कसने के लिए किजारी लगातार जो पहरुआयँ एं उसी के दौरान है अमारे बटलें कमांड्रेंट के निजेसान उश्यार तसकरों को पकड़ने के लिए ये इसेस अभ्यान जो चलाया गया है उसी के तह जो है कल-रात्री गस्त के दौरान स्सीफी द्वारा अगलग जगों पर डंप किया गया विभन प्रकार का खाद जो कि भारत से नेपाल की तरफ ले जाय जा रहा था उसको गस्तिपाडी द्वारा पकड़ा गया उसमें से तीन नेपाली नागरी पकड़े गए बागी जो हैं जेरे का फाइदा उठाकर बागने में काम्याब रह चार लाख से उपर जो है आखी गई है जिसकों की आउश्यक कारवाई करने के उपरान कस्टम ऑपिस खतेमा को जमा कर दिया जाएगा और इसी प्रकार से भुष्य में भी तसकरों के किलाब कारवाई जाद जाद हुए विफाग से नाराज कॉंगेसी कारिकरताओं ने दियेफो आफिस में धर्ना प्रदर्शन किया विफाग से नाकाम साबित हो रहा है जिसका खामियाजा आप लोगों को अपनी जिंदगी देकर भुगतना पड़ रहा है 27 साल कॉंगेसी प्रदेश उपादेश मयूक पहर ने इसके लिए चुने हुए जनपर्दिनीद्यों को भी जिम्बदा ठराया है पर कॉंगेस ने हमेशा जनता का साथ दिया है जनता के सुख दुख में भागिदारी करिया है अल्मोरा में रोडवेस करमचारियों ने जोड़दा धरना प्रदर्शन किया रोडवेस करमचारियों कहीं कहना है कि विगर चार बहा से वेतन का भुकतान नहीं किया गया है इसे नारास होका रोडवेस करमचारियों के सामने भुक्मनी की नौबत आ चुकी है आपको बता दे कि हल्मोडा के रोडवेस जीपों की कारले के बाहर रोडवेस करमचारी खटा हुए और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबासी करते हुए जल्द वेतन भुखतान करने की मांग की गई पिसले जून महिने से करमचारी को वेतन नहीं दिया गया है लेकिन सरकार अभी तक नीन में सोई हुई है और अगर सरकार शीद्री करमचारी के हितों को देखते हुए साथत परिलाम नहीं देती तो पिर करमचारी उगर आंदूलन करने को बात होंगे प्रांती नेतर के आउवान पर एक दिन एक दिवसी धन्ने पर यहाँ पर डिपो कारेशाला में बैठे हैं हमें बिगत जून से अभी तक बेतन नहीं मिल पाया है कर्मचारी सारा गुशे में है और लोगों को खाने के लाले पर चुके हैं लोगों को बच्चों की फीज देने के लिए पैसा नहीं है और सारा कर्मचारी भुकमरी की कगार पर आ गया है कर्मचारी जो है यहाँ पर किराय पर रहता है मुख्यालाई में और उसको अपना किराय देने के लिए मकान माली के लिए पैसा नहीं है और लोग जो बिमार पढ़ने हैं उनको अपनी दवाईउं के लिए पैसा नहीं है और सारी समझाएं कर्मचारी इतना परिशान हो चुका है कि उसको वो पूरी तरह से भुकमरी के कगार पर आ गया है राजपाल बेबी राणी मौरे ने अपने दो दिवसी चमपावा दोरे के दोरान आज दूशे दिन हस्तर शिल्प और महरतियों से मुलाखात की नोने बनबसा के वबनपूरी गाओं के नीरू राणा, राकी राणा, खर्चना राणा और लता मंगेश की गोर से तैयार किये गए हस्तर शिल्प की सरहना करते हुए समुगी महिलाओं की ओर से नर्मित उत्पादों की भी जमकर तारीफ की है इस औरान राणा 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 ले महिलाओं को आगे बर्चर कर काम करने का पूद्साहन दिया साथिसाथ बेबी राणी ने चमपावल जिले की सुन्दर्ता की भी जमकर तारीफ की है मने की भी अब मुझे बहुत अच्छा लगा कल आके मन को बहुत सांती मिली और बढ़िया लगा आज मैं जो साथा सम्हों से मिली हूं तो मुझे एक बात की तो बड़ी खुशी है और संतुष्टी भी है कि वह महिला अपना काम करके संतुष्ट है और वह इतना यूनिक कारे कर रही है केवल इनको सपोर्ट देने की ज़रुत है अगर इनको सपोर्ट दिया जाए इनको हाइलाइट किया जाए ने बढ़िया मार्केट मिले तो जो महिला आज चार-पांच चाहिए आज हम राजियर पाल जी से यहां और उन्होंने भरोसा दिलाया कि इस कारी को हम और आगे पहुचाएंगे और हमें आसा है कि वो हमें और मदद करेंगी और उनका भूट भूट धन्यावाद करते हैं जो हमें यहां आने का मौका मिला ननिताल हाई कोट ने उत्राखन के पूर मुखेमंतिरी वा महराश्य के राजपाल भगत सिंग कोश्वारी के शिलाफ नोतिफ च्वारी किया है आपको बता दे कि महाराज के राज़पाल भगत सिंग कोश्वारी के सरकारी आवास का किराया वा बचली पानी समेट अन्य समुधाओं का भथता जमाना करने पर नलिताल हाई कोट ने सकत रुख अपनाया और भगत सिंग कोश्वारी को चाल सपता के बीतर जवाब कोट ने आदेश दिये गए हैं आपको बता दे कि सरकारी आवास किराया वा अन्य समुधाओं का भुकतान करने का आदेश पोर्ट भगत सिंग कोश्वारी को राज़पाल बने से पहले दे आ जा चुका था और राज़गा करता के द्वारा भगत सिंग कोश्वारी को दो महाँ पह करते हुए मुखे नियादीश की खंड़पीट ने सभी मुखे मंत्रियों को बासार भाउस के चिराया जमा करने के आदेश दिये थे इसके बाद राज़गा की ओर से पूर्भ मुखे मंत्रियों के मामलों में अज़गा जानी कर सरकारी घर समेथ अन्य भगतों को जमा ना करने की छूट दी थी इस फैसले को याचिका करता ने हाई कोट में चुनौती भी दी इसके बाद मुखे नयादीश की खंड़पीट ने राज्य सरकार द्वारा बनाय गए एक्ट को असमेंधानी करार देते हुए पूर मुखे मंत्रियों को बकाया जमा करने के आदेश द अगामी उधानसमा चुनाओं को लेकर कॉंगेस एक्टिशन मोड पर दिखाए पार रही है मैंपूर्वधायक मनुष्टिवारी के नेकरतों में आज अल्मोडा में जिला विकास प्रादिकरण को समाफ्त करने की मांग तोलेकर गांधी पार्क में जम्परधरना प्रदेक्शन किया गया वह इस वाके पर कॉंग्रेस गारिकरताओं ने सरकार के खिलाफ जब करनारे रहा है जिससे की कोई व्यक्ति अगर एक या दो मुठी में अपना मकान बना रहा है तो उसका मकान बनना बहुत असंभव है उसमें सेट बैक छोड़ने का प्रवधान है उसमें कार पार्किंग का प्रवधान की कार पार्की होनी चाहिए करके तो हमारी सरकार से यह मांग है कि इस काले कानून को इस जिला विकास प्राधिकर को पर्वती छेत्री की भवलीक परिस्तिती को देखते हैं इसको तटकाल निरस्त किया जाए वैसे के साथ उत्राखन स्पेशल में फिलाल इतना ही आप दिके रहें नियूस थर्यों उत्राखन नबस्कार